Hello friends, welcome to smart study YouTube channel. इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे worldgeography से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लगभग मैंने इसमें वही क्वेश्चन लिए जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, और जनरली बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार फ्रिक्वेंटली रूप से बार बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो आप वो ध्यान से सुनिएगा, साथ ही जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट होंगे वो मैं डिस्कस करूंगा, तो आराम से वीडियो को देखिएगा और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। इसी प्रकार की और भी क्लासेस यहाँ पे होती है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो विश्व का सबसे ठंडा स्थान है, तो सबसे पहले क्वेश्चन पूछा है कि विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों कि विश्व का सबसे ठंडा स्थान माना जाता है वोस्तोक, और वोस्तोक एक प्रयोगशाला है जो काफ़ी ठंडी मानी गई है, रशिया में है। अगर आपसे पूछे कि सामान्य रूप से तो महाद्वीपों में आता है वो आता है वो कौन सा वाला, अंटार्कटिका आता है। तो ध्यान रखिएगा सामान्य रूप से पूछे तो अंटार्कटिका काफ़ी ठंडा जाता है, लेकिन अगर स्थान देके आपसे पूछ लें तो वोस्तोक है, वैसे इसे वोस्टाक भी कहा जाता है, तो वोस्तोक या वोस्टाक जो है वो माना जाता है, और ये कहाँ पे है आपका, रशिया में है। इसके बारे में ध्यान रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करें तो नेक्स्ट है कि संसार का आर्द्रतम स्थान कौन सा वाला है। तो आर्द्रतम माना गया, पहले माना जाता था चेरापूंजी, लेकिन वर्तमान में जो माना गया वो कौन सा वाला है अपना, मास, मासिनराम जो है वो माना गया है। आप सभी को बेहतर तरीके से पता है कि इस प्रकार से जो अपना नीचे की तरफ जो बांग्लादेश वाला जो रीजन है, तो ये वाला जो है, तो ये मासिनराम, ये पूरा जो स्थान है ये कौन सा है, शिलोंग का पठार। और शिलोंग के पठार पे जो पहाड़ियाँ स्थित है वो गारो, खासी और जयंती आपको अच्छे तरीके से पता है। तो गारो खासी जो खासी वाला स्थान है, तो ये मासिनराम वाला स्थान है जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वर्षा होती है, और वर्षा काफ़ी ज़्यादा होने के कारण से सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान भी है, तो इसी कारण से इसको आर्द्रतम बोला जा रहा है। तो वर्षा होने के कारण से यहाँ पे क्या है कि काफ़ी ज़्यादा आर्द्रता पाई जाती है, इस कारण से ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि विश्व में खनिज तेल का सबसे बड़ा जो उत्पादक राष्ट्र माना जाता है वो सबसे बड़ा उत्पादक राष्ट्र कौन सा माना जाता है। तो हम सभी को पता है उत्पादक राष्ट्र कौन सा वाला है, तो वो आपका करेक्ट आंसर है अमेरिका। ध्यान रखिएगा सऊदी अरब मत कर दीजिएगा, क्योंकि सऊदी अरब में उत्पादन होता है, लेकिन क्योंकि वहाँ का क्षेत्रफल कम है, इस कारण से क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम देखें तो ओवरऑल क्षेत्र कहाँ पे अमेरिका में ज़्यादा आता है, तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा होगा, अमेरिका होगा। नेक्स्ट है कि ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्ली और कुल जो कालगुर्ली है वो किसके लिए फेमस है, ये आरएस के पेपर में प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसको बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि फैक्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो इसी के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा है कि ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्ली जो है वो किसके लिए फेमस मानी जाती है, तो ये स्वर्ण उत्पादन के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध मानी जाती है ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में। ऑस्ट्रेलिया के बारे में आया है तो मैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में आपको कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स बता दूं कि कौन कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट्स है ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो इस मैपिंग के माध्यम से मैं सारे फैक्ट बता रहा हूँ, उस सारे फैक्ट को आप बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि एग्जाम में वो पूछे जाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि ऑस्ट्रेलिया में अगर आपसे पूछ ले बताओ कि ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है उसमें टोटल देश कितने हैं, तो ऑस्ट्रेलिया में टोटल देशों की संख्या कितनी है, बाईस है दोस्तों। और इसके साथ ही अगर आपसे पूछ लें कि ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची जो चोटी है वो कौन सी है, तो कोसिस्को है। कौन सी वाली है, कोसिस्को ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी है, इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा। लगभग ऊंचाई मानी जाती है दो हज़ार दो सौ मीटर के आसपास उसकी ऊंचाई मानी जाती है। तो पहला फैक्ट है कि 22 देश हैं, कोशिश को जो है वो सबसे ऊंची चोटी है, 2228 उसकी ऊंचाई मानी जाती है। और ध्यान रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट, फैक्ट कि एकमात्र ऐसा देश है जो पूरे महाद्वीप में फैला। अब ये पूरा आपको ऑस्ट्रेलिया दिख रहा होगा इस टाइप से, ये पूरे इतने बड़े, ये एक प्रकार से ये वैसे ओसेनिया का भाग है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया खुद भी एक महाद्वीप के रूप में जाना जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा कि एकमात्र ऐसा महाद्वीप है, जैसे हमारे यहाँ पे इंडिया है तो इंडिया एशिया में है, तो अगर एशिया किसी देश का नाम होता तो उस हिसाब से हम बोल सकते हैं कि महाद्वीप का नाम ही देश का नाम हो गया है। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के साथ ऐसा ही है कि जो ऑस्ट्रेलिया का नाम है वही वहाँ के देश का नाम है, वही उस महाद्वीप के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे केवल ये कालगुर्डी नहीं है, कुलगार्डी दो स्थान है, एक तो कालगुर्डी है और एक कुलगार्डी है। ये दो स्थान जो है, ये दो स्थान स्वर्ण के लिए जाने जाते हैं। इसके साथ ही ऑस्ट्रेलिया का जो ये रीजन देख रहे हैं आप, ये जो पूरा ये वाला जो रीजन है, इस जो यहाँ पे जो ये बिंदिया बना रखी है मैंने, तो ये वाला जो रीजन है, ये पूरा वाला रीजन, इस पूरे वाले रीजन के इस तरफ ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का नाम आपने सुना होगा, तो यहाँ पे ग्रेट डिवाइडिंग और ये यहाँ पे ग्रेट बैरियर रीफ है। तो ये वाली जो रीफ है जो मैंने डार्क कर रखी है, ग्रेट बैरियर रीफ है और ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर वाले पार्ट में ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। अब देखो फर्क क्या पड़ेगा, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से समझिएगा। ये यहाँ पे तो है ग्रेट बैरियर रीफ, ये जो आपको दिख रहा होगा इंग्लिश में लिखा हुआ भी है, ग्रेट बैरियर रीफ है। और ये वाला जो पार्ट है अंदर की तरफ, ये अंदर वाला जो पार्ट है वो पार्ट कौन सा वाला है, तो ये वाला पार्ट है आपका कौन सा, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज वाला। अब क्या होता है कि समुद्र की तरफ से कोई भी मानसूनी पवनें अगर प्रवेश करती है तो ये इस ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से टकरा कर केवल इस हिस्से पर बारिश करती है, इस वाले हिस्से पर, इस तरफ बारिश नहीं हो पाती है। इस कारण से ये पूरा रीजन ऑस्ट्रेलिया का मरुस्थलीय रीजन है। तो यहाँ पे great, great Simpson, great Sandy, ये सारे डेजर्ट यहाँ पे पाए जाते हैं। तो एक तो ये हो गया। इसके साथ ही ये जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, यहाँ से दो नदियाँ निकलती है, एक तो मर्रे और डार्लिंग, ये दोनों मिलकर मर्रे डार्लिंग नदी का निर्माण हो जाता है। ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी जो हैं उसको माओरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माओरी कहा जाता है। इसके बारे में ध्यान रखिएगा। और ग्रेट बैरियर रीफ जो है, ये पूरी जो रीफ है इस प्रकार से, ये ग्रेट बैरियर रीफ मूंगा चट्टानों से बनी हुई है। मूंगा एक जीव होता है, उस जीव के मरने के बाद एक जीव दूसरे जीव के ऊपर जमता रहता है और इस प्रकार से ग्रेट बैरियर रीफ का निर्माण हो जाता है। और सर्वाधिक बॉक्साइट जो उत्पादित होता है वो भी कहाँ पे होता है? ऑस्ट्रेलिया में। तो हमने सारे फैक्ट को महत्वपूर्ण तरीके से डिस्कस किया, मैं उसको एक बार और रिकेप कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। 22 देश इसमें है, जिस महाद्वीप का नाम है वही इस देश का नाम भी है। कालगुर्ली और कुलगार्डी जो है यहाँ पे स्वर्ण उत्पादन की खाने हैं। सबसे ऊंची चोटी माउंट कोसिस को है, 2228 मीटर उसकी ऊंचाई मानी जाती है। ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी माओरी कहलाते हैं। ग्रेट बैरियर रीफ यहाँ पे पाई जाती है जो मूंगा चट्टान, मूंगा जीवों के कारण से बनी हुई है। और यहाँ पे ये जो इंटरनल पार्ट में है तो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, जहाँ से दो नदियाँ निकलती है मर्रे और डार्लिंग, और मिलकर निर्माण करती है मर्रे डार्लिंग नदी का। तो I hope कि आपको ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में बहुत सारे फैक्ट पता चल गए होंगे। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करें तो सूती वस्त्र उद्योग का निम्न में से कौन सा प्रमुख केंद्र है? तो प्रमुख केंद्र तो माना जाता है कौन सा वाला दोस्तों? ओसाका जो है वो सूती वस्त्र उद्योग के लिए काफी ज्यादा प्रसिद्ध माना जाता है। अगला है कि विश्व का सर्वाधिक स्वर्ण उत्पादन किसमें होता है? तो सभी को पता है स्वर्ण उत्पादन के लिए तो दक्षिण अफ्रीका जाना जाता है, क्योंकि स्वर्ण की खानें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पाई जाती है। दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप के बारे में अगर बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर तो इसका यही है, और सर्वाधिक ऊर्जा की संभावना यहीं पर पाई जाती है। उसका कारण क्या है दोस्तों कि जैसे इस प्रकार से ये अफ्रीका वाला जो महाद्वीप है ये इस टाइप से है, तो यहाँ से तीन कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा, तीनों रेखाएँ पास करती है, तो सूर्य ताप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होता है। इस कारण से इस रीजन में सोलर ऊर्जा की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। तो कर्क रेखा, मकर, भूमध्य रेखा और मकर रेखा, तीन रेखाएं इस अफ्रीका महाद्वीप से जाती है। ये देश है दक्षिण अफ्रीका, जो कि यहाँ पे बिल्कुल नीचे वाले रीजन में यहाँ पे पड़ता है, इसको ध्यान रखिएगा। और सौर ऊर्जा की सर्वाधिक संभावना वाला अगर महाद्वीप पूछे तो वो कौन सा वाला, यही है। यहीं पे सहारा का डेजर्ट पाया जाता है, ये वाला जो रीजन है ये सहारा डेजर्ट वाला रीजन है, तो यहाँ पे सहारा का मरुस्थल पाया जाता है। और सबसे पहले मानव उद्विकास का जो उद्भव हुआ था, कि जो मानव सबसे पहले पाया गया था, वो माना जाता है कि अफ्रीका वाले रीजन में ही पाया गया था। यहाँ की दो नदियाँ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपको पता होगा कि विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा के बारे में हमने पढ़ा है। तो जैसे कि ये वाला जो पार्ट है ये पूरा पूरा कौन सा है, अफ्रीका वाला रीजन है, इसमें यहाँ पे विषुवत रेखा पास करती है। तो विषुवत रेखा को दो बार जो कट करने वाली नदी है वो जाइरे या कांगो नदी है। जाहिरे या कांगो नदी जो है विषुवत रेखा को दो बार कट करती है। और यहाँ की सबसे लंबी नदी जो है वो कौन सी नदी है, नील नदी आ, सबसे लंबी नदी है विश्व की। तो इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अफ्रीका में जो जो खाने हैं, जो हीरे की खान है, तो यहाँ पे हीरे की भी खान है, उस खान का नाम है किम्बरले। तो वो खान है जो हीरे के लिए प्रसिद्ध है। स्वर्ण के लिए तो अफ्रीका प्रसिद्ध है ही है, साथ ही किम्बरले खान स्वर्ण के लिए भी प्रसिद्ध है। और सबसे लंबी नदी कौन सी है, नील नदी, जो इस प्रकार से प्रवाहित होते हुए जाती है। इसी प्रकार से यहाँ पे जो जायरे या कांगो नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार कट करती है, इसके बारे में भी जरूर ध्यान रखिएगा। तो ये सारे फैक्ट किसके बारे में थे, अपने अफ्रीका के बारे में। जोहान्सबर्ग निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध माना जाता है? तो जोहान्सबर्ग जो है वो किसके लिए, सोने की खान के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध माना जाता है। विश्व का अन्न भंडार किस जलवायु क्षेत्र में ज़्यादा पाया जाता है? क्योंकि वहाँ पर वनस्पति काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। तो समशीतोष्ण का नाम सुना होगा, तो सर्वाधिक जो अन्न भंडार या अन्न का उत्पादन होता है वो समशीतोष्ण वाले रीजन में होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस घास के मैदान में वृक्ष नहीं पाए जाते हैं? तो कौन सा है जहां पे कि वृक्ष नहीं पाए जाते हैं, वो करेक्ट आंसर कौन सा है, स्टेपी है। तो ये सारे आपको पता हो गया कि कौन कौन सा घास के मैदान है। जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे मैं डिटेल से उनको डिस्कस करूंगा, अभी वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। वेनेजुएला के घास के मैदान को क्या कहते हैं? तो आप सभी को पता है वेनेजुएला आ रहा है लास्ट में, तो उससे ध्यान रखिएगा लानोज। तो लानोज इस क्वेश्चन का क्या होने वाला है, करेक्ट आंसर। संसार का सबसे बड़ा जो मरुस्थल माना जाता है वो कौन सा? तो संसार का सबसे बड़ा अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया अफ्रीका में, वो कौन सा है, सहारा का मरुस्थल है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो दक्षिण एशिया का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है वो तो अपना थार का ही है, जो भारत पाकिस्तान इनमें फैला हुआ है, तो इसके बारे में जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? कहाँ पे मक्का सर्वाधिक उत्पादित होता है? तो आप सभी को पता है कि वो करेक्ट आंसर कौन सा है, वो करेक्ट आंसर अमेरिका है, ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सा देश विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो चावल का सर्वाधिक उत्पादन च से चावल, च से चाइना को ध्यान रखिएगा, और चाइना ही चाइना ही है जो गेहूं का उत्पादन भी ज़्यादा करता है। तो चीन गेहूं और चावल दोनों का सर्वाधिक उत्पादन करता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक देश कौन सा है? गन्ना सबसे ज़्यादा कहाँ पर उत्पादित होता है? तो गन्ना भी अपने कहाँ पे, तो अपने घोर पड़ोसी जो कौन सा वाला है, चीन, वहीं पे उत्पादित होता है। दुग्ध उत्पादन में आप सभी को पता है कि श्वेत रिवोल्यूशन आया था, उस श्वेत श्वेत रिवोल्यूशन के कारण से भारत दुग्ध उत्पादन में आत्मनिर्भर बन गया, इसके बारे में जरूर ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे लंबी नदी अभी डिस्कस किया मैंने डिटेल से, तो नदी कौन सी है? नील नदी। मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया था कि नील नदी विश्व की सबसे बड़ी नदी है जो अफ्रीका में बहती है। और इसके साथ ही नीचे दिया हुआ है अमेजन, तो ध्यान रखिएगा अमेजन जो है वो अगर आपसे पूछ ले लंबाई की दृष्टि से तो नील नदी है, लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि अपवाह की दृष्टि से मतलब किस नदी का पानी ज़्यादा फैलता है तो वो बोलेंगे अमेजन, और कौन सी नदी लंबाई में जाती है तो वो नदी कौन सी है? नील। तो अमेजन जो है वो अ से अमेजन और अ से अफवाह से ध्यान रखिएगा, और इस हिसाब से दूसरी सबसे लंबी नदी मानी जाती है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट अमेजन का कौन सा वाला है, तो ध्यान रखिएगा कि ये अपना जो मुहाना बनाती है वो विषुवत रेखा पर बनाती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अमेजन का जो बेसिन है तो विषुवत रेखा पे अपना मुहाना बनाती है, मतलब नदी जाके विषुवत रेखा पर ही विसर्जित होती है, इस टाइप से बोल सकते हैं। तो इस कारण से अमेजन जो वर्षावन है, विषुवत रेखी वन है, वो कहाँ पे पाए जाते हैं, तो वो भी अमेजन के रीजन में ही पाए जाते हैं। कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी खाई है, गहरी जो झील है वो कौन सी है? बेकाल। आप ध्यान रखिएगा गहरी है, उसमें डूब के मर जाएंगे तो उसका काल आ जाएगा, तो आप याद रखिएगा बेकाल मानी जाती है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसके बारे में। और विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर जो झील है वो कौन सी है? लेक टिटिकाका, तो इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करें तो नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे ऊंचा जो जलप्रपात है वो कौन सा वाला है? तो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? एंजिल जलप्रपात है। और ये एंजिल जलप्रपात कहाँ पे है? तो आपको ध्यान रखना है कि वेनेजुएला में। कहाँ पे है? वेनेजुएला क्राइसिस हो गया था थोड़े टाइम पहले, तो वेनेजुएला जो है वहाँ पे ये एंजिल जलप्रपात है। और ये कौन सी नदी है? तो ओरेनेको नदी है। तो ओरेनेको नदी पे ये एंजिल जलप्रपात, क्योंकि नदी बह रही है, ऊंचाई वाले स्थान से जब नीचे गिरेगी तो जलप्रपात मतलब कि झरने का निर्माण करेगी, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो ये काफ़ी, और ये पूछ लेगी एग्जैक्ट स्थान कौन सा है, तो ये है गयाना। कौन सा? ये सारी बातें मैं कर रहा हूँ कौन सा? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के बारे में, वेनेजुएला और सारे फैक्ट के बारे में। तो इस हिसाब से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। इसी वीडियो, इसी प्रकार के वीडियोस को प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास में नोटिफिकेशन बेल है उसको क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि जैसे ही वीडियो अपलोड होता है आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। वीडियो देखने के लिए सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।